Welcome to my channel guys. तो यार आज मैं फिर से आया हूँ एक नए वीडियो के साथ। तो यार आज का इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोग कैसे घर बैठे बैठे अपने मोबाइल से ही voter helpline ऐप के ज़रिए आपका voter id card का नेम, फादर नेम या voter id card का फ़ोटो ऐसा कोई भी करेक्शन को कर सकते हो। सो यार उसके लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। सो यार उसके लिए सबसे पहले आपको voter helpline ऐप को ओपन कर लेना है। तो मैं जल्दी से ऐप को ओपन कर लेता हूँ। ओपन होने के बाद अभी आपको यहाँ पर वोटर रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है। देन यहाँ पर आपको करेक्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर लेट स्टार्ट पे क्लिक कर देना है। अभी आपको यहाँ पर क्या करना है, नीचे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। देन यहाँ पर आपका जो voter id card का नंबर है उसको यहाँ पर डाल देना है। तो मैं मेरा आईडी नंबर यहाँ पर डाल देता हूँ। आईडी नंबर डालने के बाद अभी आपको यहाँ पर फेस डिटेल पे क्लिक करना है। उसके बाद नीचे आपको प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। तो अभी यहाँ पर आपका पूरा डिटेल शो हो गया है। तो अभी आपको यहाँ पर आपका डिटेल को एक बार चेक कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ से नेक्स्ट कर देना है। देन यहाँ पर अभी आपको क्या करना है, आपका जो आधार नंबर है, आधार नंबर को यहाँ पर डाल देना है। तो मैं मेरा आधार नंबर यहाँ पर डाल देता हूँ। आधार नंबर डालने के बाद अभी आपको यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर डाल देना है। सो मेरा मोबाइल नंबर मैं यहाँ पर जल्दी से डाल देता हूँ। देन अभी आपको यहाँ से नेक्स्ट कर देना है और उसके बाद यहाँ पर आपको करेक्शन को सिलेक्ट कर लेना है। करेक्शन सिलेक्ट करने के बाद आपको नीचे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। सो यार अभी आपको यहाँ पर क्या करना है, आप जो जो करेक्शन करने वाला हो उसको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ पर जेंडर, रिलेशन नेम और फोटो को करेक्शन करने वाला हूँ। सो जल्दी से मैं यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो यार सिलेक्ट करने के बाद अभी आपको यहाँ से नेक्स्ट कर देना है। सो अभी आपको यहाँ पर सबसे पहले आपका रिलेटिव का फर्स्ट नेम डाल देना है। फर्स्ट नेम डालने के बाद यहाँ पर आपको रीजनल पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे आपका रीजनल लैंग्वेज से आपका रिलेटिव का नेम यहाँ पर शो हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपका रिलेटिव का सेकंड नेम डाल देना है। देन यहाँ पर आपको फिर से रीजनल लैंग्वेज पे क्लिक करना है। सो यार अभी आपको यहाँ पर क्या करना है, आपने जो जो करेक्शन किए हो उसके हिसाब से आपको यहाँ पर एक डॉक्यूमेंट प्रूफ देना होगा। तो मैं यहाँ पर एक डॉक्यूमेंट प्रूफ दे देता हूँ। उसके लिए आपको यहाँ पर कैमरा को ओपन कर लेना है। देन आधार कार्ड को स्कैन करके ले लेना है। तो मैं आधार कार्ड को यहाँ पर स्कैन कर लेता हूँ। और यार आप लोगों को एक बात बता देता हूँ कि आप अगर नेम, फादर नेम या आपका वोटर आईडी का फोटो को करेक्शन कर रहे हो तो आपको आधार कार्ड का फ्रंट साइड को ही सिर्फ देना है। लेकिन अगर आप एड्रेस को भी करेक्शन कर रहे हो तो आपको आधार कार्ड का बोथ साइड को देना होगा। तो मैं यहाँ पर फादर नेम और फोटो को चेंज कर रहा हूँ, इसीलिए मैं यहाँ पर फ्रंट साइड को दे देता हूँ। सो यार मैं आधार कार्ड को डाल दिया हूँ। तो अभी यहाँ पे मैं एक बार डिटेल को अच्छे से चेक कर लेता हूँ।
और अभी यहाँ पर जेंडर को मैं चेंज कर लेता हूँ। उसके बाद मेरे को फ़ोटो को चेंज करना है तो उसके लिए यहाँ पर अपलोड फ़ोटो पे क्लिक करना है। उसके बाद गैलरी को ओपन कर लेना है। देन यहाँ से मैं फ़ोटो को सिलेक्ट कर लेता हूँ। फ़ोटो को सिलेक्ट करने के बाद अभी आपको यहाँ पे फ़ोटो को थोड़ा एडजस्ट कर लेना है तो मैं एडजस्ट कर लेता हूँ। सो यार फ़ोटो को एडजस्ट करने के बाद अभी आपको यहाँ पर टिक मार्क पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ से आपको नेक्स्ट कर देना है। देन यहाँ पर आपका नेम शो हो जाएगा तो यहाँ पर नीचे आपको प्लेस ऑफ एप्लीकेशन पे क्या करना है, आपका टाउन या विलेज का नेम यहाँ पर लिख देना है। लिखने के बाद अभी आपको यहाँ पे डन कर देना है। देन यहाँ पर आपका जो डिटेल है पूरा डिटेल यहाँ पर शो हो जाएगा तो आपको एक बार अच्छे से चेक कर लेना है। चेक करने के बाद अभी आपको नीचे कन्फर्म पे क्लिक करके कन्फर्म कर देना है। तो जैसे ही आप कंफर्म कर देंगे आपका जो एप्लीकेशन है वो सबमिट हो जाएगा। तो यार अभी आपको यहाँ पर एप्लीकेशन सक्सेसफुल का एक मैसेज आ जाएगा, उसका नीचे आपको एक आईडी नंबर मिल जाएगा। तो उस आईडी नंबर को आपको नोट करके या इसका एक स्क्रीनशॉट करके आपको रख लेना है। तो मैं इसका एक स्क्रीनशॉट करके रख लेता हूँ। और आपका जो न्यू voter id card है वो आपको 30 से 40 दिन के अंदर मिल जाएगा। सो यार आज का वीडियो में बस इतना ही। वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स पे कमेंट करके जरूर बताना। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो यार वीडियो को एक लाइक भी जरूर कर देना। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी जरूर दबा देना। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बाय।